दोस्तों, welcome to my यूट्यूब channel law education Gk. दोस्तों, मैं आज आप लोगों को आपके कानूनी अधिकारों के बारे में जानकारी दूँगा कि भारतीय संविधान में आपके कितने कानूनी अधिकार दिए गए हैं और आप उन कानूनी अधिकारों को आपको पता ना होने के कारण आप अनावश्यक ही कानूनी पचड़े में फंस जाते हैं। इसलिए मैं आज आप लोगों को कानून के बारे में जानकारी दूँगा, जो कि हर भारतीय को जानना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, भारत एक लोकतंत्र है। लोकतांत्रिक प्रणाली में हर नागरिक को कुछ संवैधानिक अधिकार प्राप्त होते हैं। हर नागरिक को अपने कानूनी अधिकारों के बारे में जानकारी होना आवश्यक है। शिक्षा और जागरूकता के अभाव में सारे नागरिकों को अपने कानूनी अधिकार नहीं पता होते हैं, जिनकी वजह से हम परेशानी और भ्रष्टाचारी का भ्रष्टाचार और धोखेबाजी का शिकार हो जाते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं अपने कानूनी अधिकारों के बारे में। दोस्तों, पहले तो हम सर्वप्रथम बताएँगे एलपीजी गैस। जी दोस्तों, एलपीजी गैस में आपको कनेक्शन लेते हैं तो चालीस लाख रुपए, चालीस लाख रुपए का इंश्योरेंस आपको फ्री मिलता है। यानी खुदा न खास्ता यदि आपके साथ कोई सिलेंडर विस्फोट होता है तो आपको चालीस लाख रुपए तक मुआवजा मिल सकता है। दूसरा, अगर आप किसी कंपनी द्वारा भेंट किए गए तोहफे को कबूल करते हैं तो वह भी रिश्वत की श्रेणी में आता है, आपके ऊपर मुकदमा चल सकता है। कंपनियों में लोगों को तोहफे भेजने की परंपरा बनती जा रही है। सरकार द्वारा इस तरह की परंपरा को ख़त्म करने के लिए 2010 में एक कानून बनाया गया था। इस कानून के मुताबिक अगर आप किसी कंपनी के से किसी प्रकार का तोहफा लेते हैं तो उसे रिश्वत समझा जाएगा, आप पर कार्रवाई चल सकती है। दोस्तों, तीन नंबर, भारत में केवल महिला पुलिस अधिकारी के पास ही महिलाओं को गिरफ्तार करके सुरक्षित थाने ले जाने का अधिकार होता है। अगर महिला अधिकारी कोई पुलिस पुलिस मैन गिरफ्तार करता है तो उसके ऊपर आपराधिक मुकदमे चल सकते हैं। ऐसे पुलिस अधिकारियों पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। अगर किसी महिला को रात छः बजे से सुबह छः बजे तक समय बीच, अगर किसी महिला को सुबह छः बजे से और रात छः बजे के बाद स्टेशन बुलाया जाता है तो वह महिला आने से मना कर सकती है, वह उसके ऊपर कोई दिक्कत नहीं होगी। इनकम टैक्स अधिकारियों, इनकम टैक्स अधिकारियों या वसूल करने वाले अधिकारियों के पास आपको गिरफ्तार करने का अधिकार होता है। अगर आपने टैक्स नहीं दिया है तो आरटीओ रिकवरी आपके, आपको गिरफ्तार करने का अधिकार रखती है और उनकी अनुमति पर भी आप जेल से छूट सकते हैं। इस नियम का उल्लेख उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इकसठ में इनकम टैक्स में किया गया है।
महिलाएँ पुलिस को ईमेल के माध्यम से भी शिकायत दर्ज करा सकती हैं। अगर कोई महिला के साथ, किसी महिला के साथ कोई अप्रिय घटना घटती है तो वह थाने ना जा कर के पुलिस कंप्लेंट में ईमेल के माध्यम से भी कर सकती है। दिल्ली पुलिस ने हाल ही में महिलाओं को ऐसी सुविधा दी है जिनमें महिलाएँ घर बैठे अपनी शिकायत को ईमेल के माध्यम से दर्ज करवा सकती हैं और उन्हें पुलिस स्टेशन आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। भारत में अभी भी बहुत बहुत सारे लोग लिव इन रिलेशनशिप में को कानून अपराध मानते हैं। अगर कोई महिला पुरुष आपस में संबंध बना करके सहमति से रहते हैं तो उनको अपराध की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। भारतीय कानून के अनुसार लिव इन रिलेशनशिप अवैध नहीं है, लेकिन लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाले पुरुष और महिला को बहुत सारी बात का ध्यान रखना होता है। अगर लिव इन रिलेशनशिप में बच्चे का जन्म होता है तो उसका माता पिता की प्रॉपर्टी पर पूरा अधिकार होता है। नंबर सात, राजनीतिक दलों के पास चुनाव के समय आपसे वाहन किराए लेने का पूरा पूरा अधिकार होता है। अगर आप वाहन देने के लिए तैयार हैं तो चुनाव के समय राजनीतिक दल आपसे वाहन किराए पर ले सकते हैं। भारत में अगर आप ट्रैफ़िक नियमों का उल्लंघन करने की वजह से दिन में एक बार जुर्माना लग जाता है तो आप पुलिस अधिकारी पूरे दिन फिर भी जुर्माना नहीं लगा सकता। उदाहरण के लिए अगर आपका चालान कटती है किसी हेलमेट पर तो आप पूरे दिन भर हेलमेट बिना हेलमेट के भी चला सकते हैं, आपके ऊपर जुर्माना या नहीं लगेगा। नंबर नौ, आपके पास वस्तु की अधिकतम खुदरा मूल्य मैक्सिमम रिटेल प्राइस से कम कीमत देने का अधिकार होता है। अगर आप दुकानदार से कोई वस्तु सौदे के साथ खरीदते हैं, जैसे कि अगर किसी वस्तु का मूल्य सौ रुपये है तो आप उस वस्तु को नब्बे रुपये में भी खरीद सकते हैं। इसमें आप, आपका इसमें कानूनी अधिकार बनता है। नंबर दस, अगर कोई व्यक्ति आपसे काम लेकर या आपसे पैसे उधार लेकर आपको भुगतान नहीं करता है तो आप अदालत में इसकी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। भारतीय अधिनियम के अनुसार अगर आपको भुगतान नहीं दे रहा है तो आप उसके खिलाफ अदालत में एप्लीकेशन लिख दर्ज मामला करवा सकते हैं। यह आपका कानूनी अधिकार होता है। आपके पास उस व्यक्ति के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने का तीन साल तक का समय होता है। नंबर दस, अगर कोई व्यक्ति आपसे कम काम लेकर, अगर आप सार्वजनिक जगह पर अश्लील गतिविधियाँ करते हैं तो आपको तीन महीने की सज़ा हो सकती है।
नंबर बारह, पुलिस का हेड कांस्टेबल किसी ऐसे अपराध के लिए आपको दंड नहीं दे सकता जिसका जुर्माना सौ रुपये से अधिक हो। अगर आपने एक से अधिक कानूनी नियमों का उल्लंघन किया है तो आपको चालान हो सकती है। नंबर तेरह, वर्ष अठारह सौ इकसठ में बने पुलिस एक्ट के अनुसार भा, भारत के हर राज्य का पुलिस अधिकारी हमेशा ड्यूटी पर रहेगा। अगर किसी जगह पर आप आधी रात को कोई भी अपराध या घटना घटित होती है तो पुलिसकर्मी को यह कहने का अधिकार नहीं होगा कि हम ड्यूटी पर नहीं थे। पुलिस वाला बिना वर्दी के भी हमेशा ड्यूटी पर रहते हैं, यह सबको पता होना चाहिए। चौदह, वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में बने हिंदू गोद और रख रखाव अधिनियम के अनुसार अगर आप हिंदू धर्म के हैं और आपके एक बच्चा है तो आप दूसरा बच्चा गोद नहीं ले सकते हैं। <clears throat> अगर कोई बच्चा नहीं है तो आप बच्चा गोद ले लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, बशर्ते बच्चे की उम्र 21 वर्ष का अंतर होना चाहिए। आपकी और बच्चे की उम्र के बीच 21 वर्ष का अंतर होना चाहिए। नंबर पंद्रह, अगर पति पत्नी में सेक्स संबंध अच्छे नहीं है तो इन वजह से तलाक के सबूत के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको मैंने आपके कानूनी अधिकारों के बारे में अवगत कराया, जितने भी कानूनी अधिकार हैं। आशा करते हैं मित्रों कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। आप इस वीडियो को माध्यम से आप अपने कानूनी अधिकार समझ सकते हैं और कहीं भी अपनी बात को रख सकते हैं। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि यह वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ऐसी हम वीडियो रोज़ाना देते हैं। धन्यवाद।